आओ गाएं सब हिल मिल ये है नवसाख्षर में दिल दील कगन में वोकी जैसे तारों की जिल मिल ये है नवसाख्षर में दिल ये है नवसाख्षर में दिल कि अधियों जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था आज हमारे सत्त शिच्छा केंद्र में स्रीमती रमा अनंद आचकी हैं आपका बहुत बहुत वागत हैं इन्होंने हमारे आज के पर्रह और विशेट्यों पर आफी काम किया है और आज हमें ये बताएंगी कि हम अपने आज पास की या घर की बेकार कीज़ों को प्रियोगात मत कैसे बना सकते हैं आप लिए बहुत सी चीज़ें जो है जो कि हम इस्तमाल करके और उनमें जो बागी बची रहती हैं ब्यर्स चीज़ें जिसे के हमारे वातावरन के उपर बहुत असर पड़ता है इसमें शीशियें हैं बॉल्टल्स हैं रडी हैं और टायर ज़े दो पुराने टायर हैं लेका बन डोछर जारके पaborल्डोर तक के टायर पूल्डोज़ साथ और उनको मैंने इसमाल किया उन परनीचर बनाया, उनसे मैंने कफे डेकॉरेटिव आइटम्स बनाई, इनको निकास करने के लिए उसमें अक्सर क्या किया जाता है, कि इनको चिलाया जाता है टायस को, और चिलाने से जो जुआ पैदा होता है, और जो जहरीली कैसे बनती हैं, वो हमारे इसपास के लिए तो बेहर्द हानी कारत है, इनको लगता है कि हमारे आसपास पालतीची से पड़ी रहती है, अगर आप थोड़ा सा उसके उपर गोहर करें, या उस पर महसूस करें कि इसे हम क्या अच्छी से इच्छी चीज बना सकते हैं, और इसे हमारे वातावरन से जो इतना असर पढ़ता ह क्योंकि हमारे पास कोई ऐसा प्रबंध नहीं होता है कि हम इन से इस तरह से सुटकारा पासके, मेरी आप सबसे गुजारिश है कि जो भी आप देखते हैं कि आपके घर में कोई फाल्स समान बढ़ा हुआ है, उसकी जो आप अच्छी से अच्छी चीज बना के बनाने की अच्छी करें ताकि हमारे जो पर्यावनन के ओपर है उसका अच्छा सर पड़े और मैं आपको ये भी बताना चाहूंगी कि ये जो जिस कुर्सी पे मैं बैठती हुई हूई हूँ, ये कुर्सी भी हमारी संस्था की बनी हुई है, इसमें ये देखेंगे कि ये ये हिस्सा और ये हिस्सा ये सब टायर है, और इसके साथ हमने बहुत ही इसमें आइटम्स बनाई है, जो कि अपने जगा पे हर एक जो चीज है, कि अपनी ही एक महत्तवता है, मैं आप सब का बहुत ही धन्यावाद करती हूँ, मैंने आप आप आइम दिया, हाँ, तो साथियो आज का हमारा विचार क्याता रहा प्रयवरण के बारे में और सफाई के बारे में, ठीक रहा ना, आँ मुझे लगता है कि श्रीमती रमाहनन जी के बातें सुनके या उनके विचार से या उनके कारे को देखकर आप लोगों काफी कुछ प्रेड़ना मिली होगी, तो साथियो तैयार हो, आज का कारे करम शुरू किया जाए, बैठो सभी तो, साथियो अभी अभी आप से एक भूल हो गई है, और आप लोगों को तो पता भी नहीं लगा होगा, है ना, आप सभी अभी खेल के मैदान से आ रहे हैं, लेकिन किसी ने भी हाथ मूँ न में पैर नहीं धुए, हाँ, किसनी जलत बात है ये, है ना, हम आप सभी लोगों से ये उभी जीद करते हैं, कि आ भवश्चे में इन प्रोटी जोटी बातों का, जो कि बहुत नहीं है, हमेशा ध्यान रखो, और सुनो, आप लोगों ने एक दल्टी और की है, हाँ, शायद इस बार संजला को बताने को, वो ये है, कि हम सभी ने जुते चपल, जुही उल्टे सुल्ट उतार दिये हैं, चाब बाश, ये तो बहुत हमजा लड़की है, अच्छा बताओ, तुम किस जमार तक पढ़ी हो, अधर स्री धाले में, बहुत हूँ, बहुत हूँ, आज के वि सफाई पसंदना हो, गंदगी अच्छती हो, दीदी, ऐसा तो कोई पागली हो, इसे साफ सफाई पसंदना हो, बहुत सही कहा, अब जड़ा बारिकी से देखते हैं, कि सफाई के कितने आयाम हो सकते हैं, बहुत अच्छा प्रश्न किया, क्यों है, तो आयाम से हमारा मतलब है भाग या प्रकार, यानि तो अच्छता के किसने प्रकार हो सकते हैं, मनिश्विया चाया आप कुछ भी गओ, पर सफाई तो गदम गदम पर चाहिए, और वह सफाई भी आजी, जैसे के अपने शरीर की सफाई, अपने घर की सफाई, अपने कपडों की सफाई, और वह किता आयां है जिन पर थोड़ा बहुत हैं तो सभी देते हैं लेकिन आज हम इन पर फारी किसे विचार करेंगेर कुशार बस्ते हम देंगे, अपने शरील कि सफाई है हम मुझत है नहीं कि पारथ करने है मेरद मन bleख है तरही अपने हम अपने शरील की सफाई है तो सबसे पहले लेते हैं आंत्रिक सफ़ाई देखो साथी तो तेक गट्की को सुभा पांच के खेके बीच में उठ जाना चाहिए वो हमें सबसे अच्छा रहता है और उठने के बाद हमें दो तिन ग्लास थंडा पानी पीना चाहिए और तभी हमें निट्ट्यक्रम स्वाच सबस्तादी के लिए इभाता है सब्सक्रादी के लिए आप जानते हैं पानी यह मीप्नों आहिए अव्य मbahnयों थान्य पोल्ग होती है और बार शाना सिर् generally म हमी भी कि आंखो की सफाई कैसे की जाए कि बताया गया है कि सर्दियों में तो थोड़े बुल्वने पानी से और गर्मियों में चुद और चीटर जल से आखो में चीटर देनी चाहिए बिल्कुल ठी लेकिन इस बात का जहान अवश्य है कि आखेग होने के लिए जिसकी जल का प्रयो प्रयोप किया जा सकता है हां वहीं जल लेने से पहले हम यह देखने कि वह पूर रूप से जणा हुआ है और जब यह हम अपनी आखने दोए तो मूं में पूरा पानी भर ले उससे क्या होता है हमारी आख पूरी तरह से खुल जाती है और हमारी आखों को फाई ठंड़क मे चाहिए और फिर जो आगे के दांत होवे है ना उससे इस पर से नीचे और नीचे से उपर मलना चाहिए और और जो दाड़ो वाला भाग होवे है उसमें गोला कर ब्रग घुमाना चाहिए दीवी दांतों को अंदर के और से भी बहुत अच्छी तरह साफ़तना जरूरी है म मुमें कैँबार पानी उचर उचर करके फोल्डा करना चाहिए मुमें जीव धुबा कर अच्छी तरह पतासी कि पता दैता है कि मुगी सपाई यह या नहीं करने के बाद नंबर आता है शरीर की सफाई के लिए रोज नान करना बहुत ज़रूरी है और नान हमेशा ताजे पानी से करें यदि पानी थंडा है तो थोड़ा सा गरम कर लोगने पानी से नाने पर शरीर की सफाई और अच्छी होती है और शरीर को अच्छी तरह साफ करने के लिए सावन का प्रियोग भी किया जा सकता है अरे नान जी भला करे सबीता बहल है हम तो दियाद के रहने वाले लोग है और बेशन और दही पे ही अपना शरीर साफ कर लवे हैं और वाल रुवे में हम तो मुल्तानी मिट्टी काव में लावे हैं काव ठीक नाभी है अरे काकी बेशन, दही, मुल्तानी मिट्टी ये तो बहुत ही बढ़िया कुद्रती चीजे हैं इन से बढ़कर तो कोई चीज बोई ही नहीं सकती हमें इसके अलावा हफते में दो एक बाद शरीर की मालिश पर करवानी चाहिए इसके हमारी रख संचार पर बहुत ही आसे भी तेल से शरीर की मालिश कर सकते हैं और सर्चु का तेल तो कितानों नाशकी होता है यह हुई तन की सफाई अब एक सफाई और रह वही है वह है मन और बुद्धी की सफाई देखो साथियो अच्छी किताबें पढ़ने से अच्छी विचार रखने से छेल कूदने ज मनी राम जी या जाकर भाई इनकी लिए स्वाध्याय यानि अपने आप पढ़ना कीर्शन में जाना और सत्तंगाजी में बैठना इस सबसे मन की और बुद्धी की स्वच्छता और सफाई बनी जाती है मनीश्ची व्यक्तिगत सफाई तो आपने खुद तभीयत से करवा दी अरे मैंने क्या करवा दी आपने मैंने और हमारे सभी साच्छी ने मिलकर की तो अब हम लेते हैं अपने घर और द्वार की सफाई क्यों ठीक है हाँ मनीश्ची मैंने कहीं पढ़ा था कि हमारा घर एक सब्सक्राइब होता है और इसकी सफाई करना इसको सब्सक्राइब हमारा कर्तव है विल्कुल हम तो सव पातन की एक बात जानते हैं कि जो तुम अपने घर को साथ सुत्रों रखोगे जाड़ पूंचके लीप पोचके तो वो तुमें परसंद रखेगो और खुश रखेग अब मानिस्वाबु तुम्हें एक बात बताओ जो घर गंदा होए जाड़ू गुहारी ना लगी होए और चारों कोने में बखडी के जाले-जाले लगे होए तो भाहिया ऐसे भूत बंगला में कोई रह सके का वाह रामुका का वाह आपने तो भूतिया मकान का नक्षा ही क प्रतिवर समय अपने घर की सफाई रंगरोगन लिपाई पताई जरूर करनी चाहिए अरे राम जी भला करे हमारे यहां दो दिवाली और देशेरा पर यूनी हर साल सफाई का काम हो जाए है हाँ बिलकुल और देखो हर साल मकान की सफाई करते वक्त हम इतनी भी फालती कबारी को बीज़ेना चाहिए वरना जानते होगा क्या कि एक समय ऐसा आएगा कि घर में समान इतना भरा होगा कि हम लोगों को उठने बैठने और चलने फिरने की जगावी नहीं मिलेगी बैया जी मेरे बाबुजी कहते हैं कि घर में तिक दो ही प्रकार्टी वस्तूब हो स हां तो अब मतलब ये निकला कि घर में केवल उप्योगी और सुन्दर वस्तूएं ही रहनी चाहिए है मनिश्या क्या मैं भी कुछ कह सकता हूं बेशक तो क्या कहना चाहते हो मेरी माताश्री का मानना है कि हर चीज अपनी जगा पर सही तरीके से रखो भई सुबत हम तुमा अब देखो जो चीज बत अपने फॉर्ट काने पर रखी हो है तो वाए आख मूंद के भी वहींते उठाले हो अब सुनो बत्ती चली गई ही और अंधेरो हैगा घुपम ठीक है आप अगर मॉम बत्ती या दिया सराई वाई जगह पर रखी हो तो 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 अगरा तो उठालो अगरालो उजीता ही उजीता हो नहीं तो भईया थाते रहो अधेरे में पटकी पर पटकी अगर अपनी नियत जगहा पे नहीं रख चीज है तो बताओ कहां जूंडोगे मांचे और नतीज़ा क्या होगा कि अंधेरे में बैठे रहोगे और एक दूसरे ज़्टे को को सिरा होगे और जैती उठोके तो दिर पड़ोगे अगरोगे आज बाते दो अच्छी होगे अब आप सभी रोज मर्रा की सफ़य तो आप जानते ही है कोई भी यह साफ सा कबरा लेकर अपने घर की रोज जमने वाली धोल्टी अमेचा साफ नीचा अब बनीश जो एक रहागेर के उपर गिर गया अब उन लोग में हो गई कहा सुनी कमाल है कि तो वही भादी कि तुरी और हीना जोरी यानि गल्टी भी करो और गुर्राओ भी मनीश्ची मुझे तो उन तमाश बीनों को देखकर आश्चरे हो रहा था कि सुच्छा बैठे वे थे सारा देख रहे थे लेकिन मुझे किसी के एक शब्द भी नहीं निकला जैसे उनके मुपर ताला लगा वो एक दम गल्ट भात है गूंगे भेरिन कि तरह यूं देखते रहनों अरे बात सुनों कोई गल्ट काम कर रहो हो है तो वहा को बहर दूरो तो करनो ही चाहिए अब काका ज कि माल लो अगर वही कच्रा उस रहागीर की बजाए उस महिला को पज्र जाता ना तो तो लड़ लड़के आसमन से तो उठाले तीजिए मैं कभी सायन नहीं करता था वो फूरा फैंकना वाली का किसे कहता गल्ती सरासर तुमारी है फॉरन इंसे मापी मांग लो वरना वरना जावे अरे नहीं नहीं भाई यो दंगे फसाज की नौबत कभी नहीं आती देखो आपने कावशनी है ना कि चोर के पहरी कितने होते हैं जहां भी ऐसी जगा कोई एक भी आदमी अगर हिम्मत पे खड़ा होता है तो उनके होंसने फास्त हो जाता है अचलो मालो कि ये समाज सफाइब कोनों नहीं करता पर इसका मतलब यो तो ना हुआ कि अपना घर तो कर लिया साथ और भीया कूड़ा उठाय डाल दिया सेड़क में यह बात है काकी और यहीं होता है अक्सर अनि सारे घर वाले अधियाद बरते हैं और कूड़े को कूड़ेदान में डाले हैं और क दरा सिला परवाई से हमारा पूरा महौल और पर्यावरन इतना गंदा हो जाता है कि हम लोग वहां पर बिल्कुल ठहर नहीं सकते हैं अच्छा मनीश्ची आप कहें तो मैं इन से कुछ प्रशन पूछो हाहां क्यों नहीं पूछो ना आप ये बताईए कि हमारा पर्यावरन यानि हमारा आस पड़ोस साफ और स्वच रहे इसके लिए हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए अरे दीती हमारे विधाले में ये बात बहुत जोड़ देकर बताई गई थी कि प्लास्टिक की तहलियों या पॉलिफिन का प्रयोग नहीं करना चाहिए हां सुना त साथियों पॉलिफिन बैग बहुत ही गलत चीज़ होता क्या है कि ये ना तो वर्षों तक गलता है और नहीं सरता है और जो हम फैकते हैं वो नालियों में पाइपों में या फिर बड़े-बड़े नालों में रुकावट पैदा कर देता है और आप जानते हैं उसका प्रदूशन का पूरा नक्षाई बता दिया कुछे दिनों पहले मैंने समाचार पत्र में पढ़ा था कि ये जो प्लास्टिक इथैलियों होती है जो हम कूरे में फेक देते हैं इनको खा लेने से प्रतिवर्ष असी हजास से ज्यादा गाय भैसो की मृत्ति हो जाती है सुन पूरे कच्रे में डाल दिया और भूख से छिट पटाते जानवर उसको खा जाते हैं जो की जाकर उनकी आतों में फर जाती है और उनकी जान परावनती है मनीज भीया अगर तुम सब हमारी बात मानो तो मैं तक कहता हूं कि अबई तुम प्रण कर लो पक्की ठान लो के ऐस सारी बाते हैं पता है आपको जैसे पेड़ पौधों और जंगलों की कटाई हां धुआ उगलने वाली पैक्ट्रियां धुआ उगलने वाले इसके भट्टे और यह जो दिन रात वाहन चलते हैं तेल से डीजल से समझे आप अरे दीदी अब इस परदुशन की समस्या तो हम हमारी सरकार और हम सभी देश्वासी आपसने मिल करके सहयोग करके और कम परदुशन सलाने वाले इधनका परियोग करके दूर कर सकते हैं जैसे कचता इधा उधरना फलाएं रेडियो टीवी धीमियावाज में चलाएं और खुद भी अधिक शुवरना मचाएं अजी इसके हमारे देश के सो करोड इस्तरी पुरुष अगर एक एक पॉधाव लगाएं और बाल बच्चे की तरह बेटा वाकी देखपाल करें तो जी सुल्यों के कम से कम सो करोड बिच्छ है जांगे वाह रामु काका आपने कितना बढ़िया फॉर्मूला बताया है भारत को एक हरा भरा राष्ट बनाने का अगर हम इतने सारे पेड़ों गाएंगे तो इस प्रदूशन का कूप्रभाव काफे कुछ कम हो जाएगा राम जी भला करें सभीता बहन एक बात तो मैं भी अपनी बहनों से कहना चाहूं कि वे सभी अपने घरों में दूहा रही चूहले बनवाई और खाना तो हमेशा ही गोपर गैड या रुस्वई गैड पर ही बनावें वा का की वा तुमारी बात में तुम नहीं जानती इस बहुत बड़ा बरदान शिपा हुआ है हाँ मनीश भहिया एक बात तो है कि बिना धुहा के चूला और गैस रुस्वई पर काम करने ते हमारी मा बहन और बहु बेटीन की जो आँख है ना वो कई तरह की बिवारीं तो बच जाएगी जैसे रतौंधी परवाल रोहे और ती जो काके हैं वो आँख दुखने की बिमारी अब तो सौर उर्जा से चलने वाले कुकर भी बाजार में आ गए हैं और सूरज की रोशनी से ही खाना पक जाता है यूतो जी वह बात हुई कि हींग लगी ना फितकरी और रंग वाव चोखो हमें पालतू और तूटी फूटी चीजों को काम में लाने की कोशिश करने चाहिए ये बात को अब आप लोग अच्छी तरह समझी गए होंगे जैसा कि आपको मिस्स आनंद समझा कर गई थी हां अविताज मुझे लगता है कि हमारा आज का आखनी कारेकरम सवाल और और प्रतेक सही सवाल का उत्तर देने वाले को पांच अंक मिलेंगे और आज देखते हैं कि सबसे जादा अंक किसे मिलेंगे ठीक है मनीश ची वह तो ठीक है लेकिन क्या मैं सोच रही ची कि आज हम दो टोलियां बनाते हैं अरे वाँ यह बहुत बिशार है एक टोली में तो तुम इस तरफ आजाओ ठीक है हाँ यह वीनवाद देखो ऐसे बैठे हुए आप तभी लोग कितने अक्षे लग रहे हैं सवीताजी हाँ बिल्कुल ठीक देखते हैं आज कौन सी टोली जीतती है हाँ चलो ठीक है सवीता हम दोनों बैठते हैं और इनसे करते हैं सवाल जव हम लोग किस दिन मनाते हैं मनीश भीया हम बताएं यह मनायो जाए दो अक्टूबर कु अरे वाह बहुत बढ़ी बिल्कुल ठीक बड़े उशार है ना मुगा का अचब यह बताईए कि हमारे गाउं में सफाय की कमी के प्रमुक कारण क्या है हाँ बताओ हाँ कौन बताईग असिक्षा और स्वच्छता की भावना की कमी हाँ तीजा प्रशन स्वच्छता या सफाई से जुड़ा हुआ हमारे यहां कौन सा पर्व है मैं बताऊं भीया हो है दिपावली अरे वाह यह बहुत अची बाद बताई आपने तो यह तो अगला प्रशन आप पूछो प्रशन प्रशन पीने के पानी को किटाडू और जीवाणू रहीत बनाये रखने के लिए हमें क्या करना चाहिए मनीज भीया हम बताएं पानी फू पहले तो फू अच्छी तरह उबाद लियो ठीक है और वाके बाद वह ठंडो कर लियो अजब ठंडो है जाए तो अच्छान के साफ धूत्रे बरतन में भर दियो मनीज भीया पीने के पानी का जो बरतन होता ना उसे रोजाना साफ करना चाहिए अच्छे शौ चादी के बाद हाथ कैसे स्वच करोगे मैं बताओं हाँ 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 ती दिन का के आप बताओ पीली मिट्टी और राग से हाँ बिल्कुल ठेक भाई तो जम कर मुकाबला हो रहा है खाने से पूर में किन बातों का जहान रखना आवशक है कौन बताएगा आप हाँ बताओ जल्दी हास पैर और मूँ साफ करके ह हाँ और सभीता जी एक बात और है अगर हाथ जोए साब पानी से और साबुन ते दोई जाए तो और भी बढ़ी हाँ विश्व पर्यावरन दिवस कम मनाया जाता है हर साल पात जून को प्रेशन नमबर नौ पर्यावरन में हमें कौन कौन से प्रदूशनों से बचना होता ह जल पर्दूशन और मनीज जी धुआ धक्कड और कैसे हाँ तो साथियो आज की प्रशनावली का अंतिम प्रशन तो जोनों टोलिया तयार है हाँ तो अब बताओ ये कि हम लोग व्रक्षा रोपन सप्ताहा किस दिन मनाते हैं हाँ जल्दी टाइम हमारे पास बहुत कम है जल्दी से जल्दी से अच्छा इसा करते हैं अच्छा एफेला हम हाँ तो पहले मोका हम तीजन बाय को देतें बिलकुल ठीक है तो इसे ते पासाण बताओ ने व्रक्षा रूपन सप्ता कब बनातें हो गुरicon लाइग के पहले सप्ता मैं यह देसे है अहित पतादी पाँ हर बार सभी के लिपे पुते हो कुन तपाई कलियों में हरी भरी पतले लहराए कि आई बहारे कलियों में सब्सक्राइब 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 और मैं तो यह कोंगा विटा सबने कि भाई जो समझतार आदमी है वह अपने अपने घर में एक एक जरूर लगावे बिटा कोई खुशी का टैम हो तो लगावे अने कोई हम जैसा पुठ्धर लुडग जावे तो उसकी यादमी पेड लगावे बिटा तो एक आदमी एक पेड लगाएगा तो करोड़ों पेड हो जाएंगे बातावल सुत हो जाएगा को करना दो जाएगे है ने अस्या जई एक रहता। करेंगे अश्याथ को जोर एक पेड़ों को जों प्रहर लुड़ो नियुमा। करते जाएग जाएग फचे शुतिं। करते बंदेजिने को जिएट्र प्रस्सेया 16 th觉र जाएगाश्या और भाईयू मेरा तो यह कहना आप चले कि जहां तक हो सके पैदल चलो पैदल चलो आपके हाथ पैर खुलेंगे आपके सहत अच्छी रहेगी आज करके जरा सी दूर जावा है मोटर सेकल जरा से काम जाएं मोटर सेकल पर अरे पिट्टा जभी आज करके चलों में चक्ति ही नहीं रही तो इसलिए जहांत को पैदल चलो कदम से कदम मिला के चले को को तो दूर में करते को एक एक कर एक दीख से जेरो देख पक जलते लिए दगर में होती ज़र पेता रोती दिनी यहें नौसा स्रमती यहें नौसा स्रमती